अगर आप अपने पीसी के वॉलपेपर से बोर हो चुके हो तो अब टाइम है उसको कुछ ऐसा बनाने का। तो चलो स्टार्टिंग से बताता हूँ। पहले ये डेस्कटॉप के सारे आइकन हटाते हैं। अब बारी है टास्क बार की। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा जिसका नाम है ट्रांसलूसेंट टीवी। इसको इंस्टॉल कर लेना है। अब आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपका टास्क बार ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। इसके बाद आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से लाइवली वॉलपेपर डाउनलोड करना है। अब इसमें ढेर सारे लाइव वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। मैं सेलेक्ट करता हूँ पहला वाला। अब मेरा डेस्कटॉप कुछ इस तरीके से हो चुका है। अब बारी है क्लॉक लगाने की। अब ब्राउजर में आपको सर्च करना है रेन मीटर और इस पहली वाली लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ से इसको डाउनलोड कर लो और इसको इंस्टॉल कर लेना। इसके बाद सर्च करना है रेन मीटर स्किन्स और इस पहले वाली लिंक पे क्लिक करना है। फिर यहाँ से मैं इस वाली स्किन को डाउनलोड कर लूंगा। अब डाउनलोडेड स्किन को डबल क्लिक करके यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। फिर अपने अकॉर्डिंग सेटिंग करके क्लिक कर देना है क्लोज सेटिंग्स और अब आपका फाइनल डेस्कटॉप तैयार है। आप चाहो तो बैकग्राउंड में कोई अदर वॉलपेपर भी लगा सकते हो, तो ट्राई करना।